Hey guys, welcome to my YouTube channel, Dear Pari. Subscribe to my channel and hit the bell icon to get all notifications. Do like, comment, share and save the video.
Hello students, welcome back to the Dear Pari. आज हम क्या पढ़ेंगे? Human male reproductive system. ये हमारी इस यूनिट का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट हमने कल इंट्रोडक्शन में क्या क्या पढ़ा था कि रिप्रोडक्शन में कौन कौन से इवेंट होते हैं और उनके बारे में अब डिटेल में हम पढ़ेंगे। तो फर्स्ट वन क्या होगा? Human male reproductive system. इसके कौन कौन से पार्ट्स होते हैं? पहला पार्ट क्या होता है? Scrotum, testis, epididymis, vas deferentia, ejaculatory duct, urethra, penis and male accessory glands. अब हम स्क्रोटम को डिटेल में पढ़ेंगे। स्क्रोटम क्या होता है? एक पाउच और सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है। ये डीपली पिगमेंटेड स्किन का बना हुआ होता है। ये दो सेक्स में, दो अलग अलग सेक में डिवाइड होता है। इसका टेम्परेचर नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से दो से ढाई डिग्री सेल्सियस कम होता है। It is connected with abdomen and pelvic cavity. ये जो एब्डोमेन होती है और जो पेल्विक कैविटी होती है उसके साथ कनेक्टेड होता है किससे? इनग्विनल कैनाल की हेल्प से। इनग्विनल कैनाल किस किस चीज़ से मिलके बनी हुई होती है? इनग्विनल कैनाल्स में होता है वीन्स, आर्टरीज और कुछ मसल्स भी होते हैं। इन सबको मिला के इनग्विनल कैनाल्स की फॉर्मेशन करती, फॉर्मेशन होती है। और ये क्या करती है? जो टेस्टिस होती है उनको स्क्रोटम के अंदर रखने के लिए इनग्विनल कैनाल्स का सबसे मेन फंक्शन होता है। तो टेस्टिस स्क्रोटम में उसकी वॉल से अटैच किससे होती है? इनग्विनल कैनाल से। अब हम टेस्टिस के बारे में पढ़ेंगे। टेस्टिस क्या होती है? तो मेन क्या है इसका? प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स होती हैं टेस्टिस, जो कि अर्ली फीटल लाइफ में ही अराइज हो जाती हैं। अर्ली फीटल लाइफ में वो कहाँ होती है? एब्डोमेन के अंदर, एब्डोमिनल कैविटी के अंदर प्रेजेंट होती है। लेकिन जब सेवन्थ मंथ होता है प्रेगनेंसी में, उस टाइम पे ये क्या होती है? डिसेंट आउट हो जाती है, मतलब एब्डोमिनल कैविटी से बाहर निकल के स्क्रोटम के अंदर आ जाती है। किसके थ्रू आती है ये? इनग्विनल कैनाल्स के थ्रू। टेस्टिस पेयर में प्रेजेंट होती है, ओवल शेप होती है। इनकी लेंथ कितनी होती है? फोर से फाइव सेंटीमीटर और टू टू सेंटीमीटर इनकी क्या होती है? विड्थ होती है। और टेस्टिस का फंक्शन क्या होता है? स्पर्म की फॉर्मेशन करना। तो इसके अंदर हम इसकी कवरिंग को पढ़ेंगे। इसकी क्या होती है? तीन कवरिंग्स होती हैं। पहली होती है ट्यूनिका वेजिनलिस, जो सबसे बाहर की कवरिंग होती है। सेकेंड वन ट्यूनिका एल्बुजिनिया, जो सेकेंड मिडल में होती है। ट्यूनिका वेस्कुलोजा, जो इनर वाली होती है। Tunica vaginalis, tunica albuginea and tunica vasculosa, ये तीनों आपस में अटैच होती हैं। सबसे बाहर वेजिनलिस होगी, उसके साथ ही अटैच होगी उससे थोड़ी सी अंदर ट्यूनिका एल्बुजीनिया, और उसी से अटैच होके जो सबसे अंदर वाली होगी वो होगी वेस्कुलोजा।
अब टेस्टिस के अंदर क्या क्या प्रेजेंट होते हैं? टेस्टिकुलर लोब्यूल्स प्रेजेंट होती हैं। ये क्या होते हैं? ये कंपार्टमेंट लाइक स्ट्रक्चर होती हैं। एक टेस्टिस में 250 कंपार्टमेंट्स प्रेजेंट होते हैं और इन्हीं को क्या बोलते हैं हम? टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। अब आता है सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स। जो एक टेस्टिकुलर लोब्यूल होता है उसके अंदर एक से तीन हाईली कोइल्ड स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं और इन्हीं को बोलते हैं हम सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स। सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स की जो वॉल होती है वो किसकी, किससे मिलकर बनी होती है? वो सिंगल लेयर्ड होती है और जर्मिनल एपिथेलियम की जो सेल्स होती हैं उनसे मिलकर वो बनी हुई होती है। ये क्यूबॉइडल सेल्स होती हैं। तो इसके अंदर दो टाइप की सेल्स प्रेजेंट होती हैं, एक तो मेल जर्म सेल प्रेजेंट होगी, एक सर्टोली सेल प्रेजेंट होगी। मेल जर्म सेल का क्या काम होगा? स्पर्म्स की फॉर्मेशन करना, और सर्टोली सेल्स का क्या काम होगा? उसको न्यूरिशमेंट प्रोवाइड करना। फंक्शन ऑफ सर्टोली सेल्स, तो क्या करेगी? सपोर्ट प्रोवाइड करेगी and nutrition to the developing germ cells. Second क्या होगा? सिक्रीशन करेगी एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन्स को। ये क्या होती है? मेल सेक्स हार्मोन्स होते हैं जो कि स्पर्म्स की फॉर्मेशन के लिए हेल्प करते हैं। और ये क्या करेगी? Secrete inhibin. इनहिबिन का क्या काम होता है? वो एफएसएच के ऊपर डायरेक्टली एक्ट करेगा और जो स्पर्म्स की फॉर्मेशन होगी उसे रोक देगा। तो ये क्या है? नेगेटिव हार्मोन होगा। अब हम देखेंगे स्पर्मेटोजेनेसिस मीन्स स्पर्म की फॉर्मेशन कैसे होगी। ये होगी सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर, ये पूरी प्रोसेस होगी। तो सबसे पहले जो मेल जर्म सेल है उनके अंदर माइटोसिस होगी। माइटोसिस होने के बाद स्पर्मेटोगोनिया की फॉर्मेशन होगी। देन वो स्पर्मेटोगोनिया है वो ग्रो करेंगे, ग्रो करके प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स की फॉर्मेशन करेंगे। जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स हैं वो फर्दर क्या करेंगे? मियोसिस। मियोसिस क्या होती है? रिडक्शनल डिवीजन। लेकिन माइटोसिस क्या होती है? इक्वेशनल डिवीजन। इसमें जो क्रोमोसोम का नंबर होता है वो सेम रहता है, अगर टू एन है तो टू एन ही रहेगा, लेकिन मियोसिस में क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है। तो एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से चार सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स की फॉर्मेशन होगी। देन इनसे क्या बनेंगे? स्पर्मेटिड्स, और वो फाइनली कन्वर्ट किस में हो जाएंगे? स्पर्मेटोजोआ या स्पर्म्स में। तो ये सारी प्रोसेस हमारी कहाँ चल रही है? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर। अब टेस्टिस के अंदर एक और तरह की सेल्स प्रेजेंट होती है जिसको बोलते हैं इंटरस्टिशियल सेल्स या लेडिग सेल्स। ये सेल्स क्या होती हैं? ये ग्रुप में प्रेजेंट होती है, लेकिन जो सर्टोली सेल्स थी वो सिंगल ही प्रेजेंट होती थी। लेडिग सेल्स राउंड स्ट्रक्चर की होती हैं, लेकिन जो सर्टोली सेल्स हैं वो क्यूबॉइडल स्ट्रक्चर की होती हैं। ये इनके बीच का डिफरेंस है।
तो present in between the seminiferous tubules, जो सेमिनिफेरस ट्यूबुल्स होते हैं उनके बीच का जो स्पेस होता है उसमें कनेक्टिव टिश्यू होता है और उस कनेक्टिव टिश्यू के अंदर लेडिग सेल्स प्रेजेंट होती है। लेडिग सेल्स का क्या फंक्शन होता है? ये सीक्रेट करती है एंड्रोजन्स, जिसका एग्जांपल है टेस्टोस्टेरोन। एंड्रोजन क्या होती है? मेल सेक्स हार्मोन। कौन सीक्रेट करता है? Leydig cells. अब नेक्स्ट वन टेस्टिस का पार्ट क्या होता है? रेड टेस्टिस। ये एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर होता है जो क्या करता है? सभी सेमिनिफेरस ट्यूबुल्स को जोड़ देता है। एंड वासा इफ्रेंशिया, जो रेड टेस्टिस होती है उनसे small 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 ciliated tubules arise होती हैं फ्रॉम रेड टेस्टिस। फाइन, बहुत ही स्मॉल होंगी और सीलिएटेड, उनके अंदर सीलिया प्रेजेंट होंगे। वो क्या करेंगे? मूवमेंट ऑफ स्पर्म में हेल्प करेंगे। अराइज, इसको क्या बोलेंगे हम? वासा इफ्रेंशिया। तो टेस्टिस का फंक्शन क्या होगा? प्रोडक्शन ऑफ स्पर्म, स्पर्म की प्रोडक्शन करना और secretion of male sex hormones जैसे कि टेस्टोस्टेरोन, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन, इन सब की सिक्रीशन करेगी। अब टेस्टिस के बाद क्या आएगा? एपिडाइडाइम्स। एपिडाइडाइम्स में क्या होगा? ये एक लॉन्ग होती है, नैरो होती है और कॉइल्ड ट्यूब होती है विच लाइज, जो कहाँ पे लाई करेगी? जो टेस्टिस होती है उसके बिल्कुल साथ में कॉइलिंग करके होती है in the inner side of each testis. Testis के अंदर ही प्रेजेंट होती है ये। तो एपिडाइडाइम्स के तीन पार्ट होते हैं, एक caput epididymis, corpus and cauda. ये तीनों क्या होते हैं? जो एंटीरियर पार्ट होगा उसको बोलेंगे कैपिट एपिडाइडाइम्स, मिडल पार्ट को क्या बोलेंगे हम? कॉर्पस एपिडाइडाइम्स, एंड पोस्टीरियर जो सबसे लास्ट में प्रेजेंट होगा उसको बोलेंगे कोडा एपिडाइडाइम्स। एपिडाइडाइम्स का फंक्शन क्या होगा? स्टोरेज ऑफ स्पर्म्स। ये क्या करेगी? स्पर्म्स को स्टोर करेगी and secretion a fluid like substance को सिक्रीट करेगी जो प्रोवाइड करता है न्यूरिशमेंट टू द स्पर्म। ये फ्लूइड लाइक सब्सटेंस न्यूरिशमेंट भी प्रोवाइड करेगा और उसके साथ साथ क्या करेगा? उनकी मूवमेंट में भी हेल्प करेगा। देन नेक्स्ट पार्ट क्या होगा? वासा डिफरेंशिया। वासा डिफरेंशिया में क्या होगा? Arise from the cauda epididymis, जो उसका पोस्टीरियर पार्ट होगा उससे क्या होगा? ये अराइज होगा। ये भी पेयर फॉर्म में प्रेजेंट होता है, तो ये टेस्टिस से बाहर प्रेजेंट होता है, ये टेस्टिस से बाहर से निकल के और यूरिनरी ब्लेडर तक जाता है। Then loop over urinary bladder, ये यूरिनरी ब्लेडर के ऊपर से लूप करके सेमिनल वेसिकल्स की जो डक्ट होगी उनके साथ ज्वाइन करेगा और ज्वाइन करने के बाद क्या करेगा? इजैकुलेटरी डक्ट के फॉर्मेशन करेगा। वासा डिफरेंशिया का फंक्शन क्या होता है? ये कैरी करता है स्पर्म्स का, मतलब स्पर्म्स को वासा इफ्रेंशिया से इजैकुलेटरी डक्ट के अंदर पहुंचाने का काम कौन करेगा? वासा डिफरेंशिया।
जो rete testis, vasa efferentia, epididymis and vasa deferentia होते हैं, ये चारों क्या होते हैं? मेल सेक्स एक्सेसरी डक्ट्स। मतलब क्या करेंगे? स्टोर भी करेंगे और ट्रांसपोर्ट भी करेंगे। किसको? स्पर्म्स को टेस्टीज से आउटसाइड। आउटसाइड कहाँ पे? Through the urethra. अब आता है इजैकुलेटरी डक्ट्स। इजैकुलेटरी डक्ट्स क्या होते हैं? पेयर्ड फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, श्योर्ड ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। ये क्या करते हैं? जो यूनियन करते हैं, किस दो, दो डक्ट का यूनियन करने के बाद इजैकुलेटरी डक्ट का फॉर्मेशन होता है। और वो दो कौन कौन सी है? एक तो सेमिनल वेसिकल से जो डक्ट अराइज होती है और दूसरी है वासा डिफरेंस। जो वास डिफरेंस और सेमिनल वेसिकल से डक्ट दो अराइज होंगे, उनको यूनियन करके इजैकुलेटरी डक्ट बोलेंगे। इजैकुलेटरी डक्ट्स जो प्रोस्टेटिक ग्लैंड है उसके ऊपर से पास होके कहाँ ज्वाइन करेगी? प्रोस्टेटिक पार्ट ऑफ यूरिथ्रा में ज्वाइन करेगी। इसका क्या फंक्शन होता है? कैरी स्पर्म्स एंड सीक्रेशन। किस चीज़ का सीक्रेशन करेगी? सेमिनल वेसिकल्स जो, जो फ्लूइड अराइज होगा उसका सीक्रेशन करेगी। अब नेक्स्ट पार्ट क्या आता है? यूरिथ्रा। यूरिथ्रा क्या होता है? Common pathway for urine and semen. जो सीमेन होता है और जो यूरिन होता है, इन दोनों के लिए कॉमन पाथवे का काम कौन करता है? यूरिथ्रा। इसकी लेंथ होगी अबाउट 20 सेंटीमीटर लॉन्ग। इसके तीन पार्ट होते हैं, prostatic urethra, membranous urethra and penile urethra. तो प्रोस्टेटिक यूरिथ्रा जो है फर्स्ट पार्ट होता है, जो सबसे पहले वाला पार्ट होगा उसको क्या बोलेंगे हम? Prostatic urethra. It is surrounded by prostate gland. इसके चारों तरफ प्रोस्टेट ग्लैंड प्रेजेंट होता है। ये सिर्फ यूरिन को कैरी करता है, ये सीमेन को कैरी नहीं करता है। मेम्ब्रेनियस यूरिथ्रा में क्या होता है? ये स्मॉलेस्ट पार्ट होता है, लेकिन ये इससे बाद में प्रेजेंट होता है। It is a lower part and situated behind. किसके पीछे प्रेजेंट होगा? प्यूबिक सिम्फाइसिस के पीछे। थर्ड पार्ट होगा penile urethra. Penile urethra present in the penis. Penis के अंदर ये प्रेजेंट होगा। जो पेनाइल यूरिथ्रा है और मेम्ब्रेनस यूरिथ्रा है, ये दोनों मिलके क्या करेंगे? यूरिन और स्पर्म दोनों को कैरी आउट करेंगे। यूरिथ्रल स्पिंक्टर्स। यूरिथ्रा के अंदर स्पिंक्टर्स प्रेजेंट होते हैं। एक तो इंटरनल स्पिंक्टर होगा और एक एक्सटर्नल स्पिंक्टर होगा। इसके अंदर दो स्पिंक्टर्स प्रेजेंट होते हैं। जो इंटरनल स्पिंक्टर होगा वो स्मूथ मसल फाइबर्स का बना होगा, लेकिन जो एक्सटर्नल है वो स्ट्रिएटेड मसल फाइबर्स का बना हुआ होगा। इंटरनल मसल स्पिंक्टर होता है वो present at the neck of bladder. जो यूरिनरी ब्लेडर की नेक होती है उसके ऊपर वो प्रेजेंट होता है, above the prostatic gland. External sphincter कहाँ प्रेजेंट होगा? सराउंडिंग द मेम्ब्रेनियस पार्ट। जो यूरिथ्रा का बीच वाला पार्ट था मेम्ब्रेनियस पार्ट, उसको सराउंड करेगा। ओपनिंग ऑफ यूरिथ्रा को हम क्या बोलेंगे? यूरिथ्रल मीटस। तो यूरिथ्रल मीटस क्या है? Common opening for both urine and semen.
अब आता है पेनिस। पेनिस क्या होगा? मेल जेनाइटेलिया और मेन कोपुलेटरी ऑर्गन, जो कि कोपुलेशन में हेल्प करेगा at the time of sexual intercourse. At the tip, इसका जो टिप वाला पोर्शन है उसको हम क्या बोलेंगे? Glans penis. और जो ग्लैंस पेनिस है वो किसकी फॉर्मेशन करेगा? स्लिट लाइट ओपनिंग की फॉर्मेशन करेगा। उस ओपनिंग को हम क्या बोलेंगे? एक्सटर्नल यूरिथ्रल ओरिफिस या फिर urogenital aperture. Contains three cylindrical masses of erectile tissue. इसके अंदर थ्री सिलेंड्रिकल मासेस प्रेजेंट होते हैं, जिसमें बीच में प्रेजेंट होगा वो होगा कॉर्पोस, कॉर्पस स्पंजियोसम, एंड जो दोनों साइड डोर्सल साइड प्रेजेंट होगा वो होगा कॉर्पोरा कैवर्नोसा। ये दोनों किससे सराउंडेड होंगे? फाइब्रस टिश्यू से। कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम होता है वो किसको कंटेन करता है? पेनाइल यूरिथ्रा को। यूरिथ्रा को कंटेन कौन करेगा? जो वेंट्रल साइड में कॉर्पस स्पॉन्जियोसम प्रेजेंट होगा वो। और जो कॉर्पस स्पॉन्जियोसम है वही इनलार्ज होके at the end of penis, penis के एंड पे इनलार्ज हो जाएगा और वही ग्लैंस पेनिस की फॉर्मेशन करेगा। ग्लैंस पेनिस के ऊपर भी एक कवरिंग होती है by the loose fold of skin. Skin के लूज फोल्ड में इसकी कवरिंग होगी, उस कवरिंग को क्या बोलेंगे? प्रीप्यूस या foreskin. Functions of penis. Penis का क्या क्या फंक्शन होगा? सबसे पहला तो क्या है? Conduction of urine from the body. Body से यूरिन को पास आउट करने का काम करेगा। सेकंड क्या करेगा? ट्रांसफर ऑफ सीमेन। सीमेन को ट्रांसफर करेगा। कहाँ पे ट्रांसफर करेगा? फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में at the time of sexual intercourse. तो इसके क्या क्या फंक्शन है? कैरीज आउट स्पर्म और यूरिन, दोनों को कैरीज आउट करने का काम पेनिस का है। अब आते हैं मेल एक्सेसरी ग्लैंड्स। कौन कौन से ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं? सबसे पहला आएगा seminal vesicles. Seminal vesicle pair form में प्रेजेंट होंगे, सैक लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। कहाँ पे प्रेजेंट होंगे? Near the base of urinary bladder. Urinary bladder का जो बेस होता है उसके पास में प्रेजेंट होते हैं। ये क्या प्रोड्यूस करेंगे? एल्कलीन सीक्रीशन। इनका जो सीक्रीशन होता है वो स्लाइटली एल्कलीन होता है, ज़्यादा एल्कलीन भी नहीं होता। तो पीएच कितना होगा? 7.4। 60% ऑफ जो सीमेन की वॉल्यूम होती है उसको कंस्टिट्यूट कौन करेगा? सेमिनल वेसिकल्स का जो फ्लूइड है। इट्स सीक्रीशन, इसकी जो सीक्रीशन है उसमें क्या क्या होगा? फ्रक्टोज होगा, प्रोस्टाग्लैंडिन्स हार्मोन होंगे एंड क्लोटिंग फैक्टर्स होंगे। ये जो क्लोटिंग फैक्टर्स होते हैं, ये जो ब्लड में क्लोटिंग फैक्टर्स प्रेजेंट होते हैं उससे अलग होती हैं। फ्रक्टोज हमारी बॉडी में कहीं भी नहीं पाया जाता, लेकिन सिर्फ सीमेन में पाया जाता है। इसीलिए इसका क्या काम होगा? Forensic test for rape. अगर कोई भी रेप केस होता है तो उसमें फोरेंसिक टेस्ट के टाइम पे फ्रक्टोज फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में पाया जाता है फ्रक्टोज, क्योंकि बाकी बॉडी में तो होता नहीं हमारी में, इसीलिए इससे क्या पता चल जाएगा कि हमें रेप केस हुआ है या नहीं हुआ है। तो फोरेंसिक जो टेस्ट होता है वो किसके बेसिस पे होते हैं? फ्रक्टोज की प्रेजेंस और एब्सेंस के बेसिस पे।
सेकंड आता है prostate gland. Prostate gland single present होता है, ये लार्ज ग्लैंड होता है, ये यूरिथ्रा को कम्प्लीटली सराउंड करके रखता है। इसकी सिक्रेशन कैसी होती है? मिल्की होती है। इसकी पीएच स्लाइटली एसिडिक होती है। और इसकी एसिडिक पीएच क्यों होती है? क्योंकि इसके अंदर सिट्रिक एसिड प्रेजेंट होता है। 25% वॉल्यूम ऑफ सीमेन जो होती है वो किसके कारण होती है? प्रोस्टेटिक ग्लैंड के सिक्रीशन के कारण। इसकी सिक्रेशन में क्या क्या होता है? सिट्रिक एसिड, एंजाइम्स होते हैं एंड प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन्स भी होते हैं। It provides nourishment. किस किस को न्यूरिशमेंट प्रोवाइड करेगा ये? स्पर्म्स को, और उनको एक्टिवेशन में भी काम आएगा। कहाँ पे एक्टिवेशन में? उनकी एक्टिवेशन जब वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर पहुंच जाएंगे तो उनकी एक्टिवेशन और उनकी स्विम करने में हेल्प करेगा। फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में पहुंचने के बाद स्पर्म स्विम करके कहाँ जाते हैं? फैलोपियन ट्यूब में जाते हैं और ये सारा न्यूरिशमेंट और एक्टिवेशन का जो काम होता है वो प्रोस्टेट ग्लैंड्स करवाते हैं। लास्ट वन क्या आता है? बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड्स और कॉपर ग्लैंड्स। ये भी पेयर में प्रेजेंट होते हैं और कहाँ पे प्रेजेंट होंगे? जो मेम्ब्रेनियस पार्ट ऑफ यूरिथ्रा था उसके दोनों साइड प्रेजेंट होंगे। इनकी भी सिक्रेशन अल्कलीन होती है, तो इनका पीएच क्या होगा? सेवन से ज़्यादा होगा। इनके जो डक्ट्स होते हैं वो डक्ट्स कहाँ पे ओपन होंगे? मेम्ब्रेनियस यूरिथ्रा के अंदर ही ओपन होंगे। इनका जो सिक्रेशन होता है वो म्यूकस लाइक होता है। अगर म्यूकस लाइक सिक्रेशन होगा तो उसका काम क्या होगा? लुब्रिकेशन में हेल्प कराएगा। अब हम डायग्रामेटिकली देखेंगे कि male reproductive system में कौन सी चीज़ कहाँ पे प्रेजेंट होती है। तो सबसे पहले लेते हैं हम स्क्रोटम को। स्क्रोटम क्या है? ये जो लाइनिंग ब्लैक कलर की है ये स्क्रोटम है, स्क्रोटम पाउच है, सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है। इसी के अंदर टेस्टिस प्रेजेंट होती है। टेस्टिस स्क्रोटम की वॉल से जो जुबर्निकुलम फाइबर्स होती हैं वो इनको अटैच करके रखती हैं। तो टेस्टिस, टेस्टिस के ऊपर क्या प्रेजेंट होगा? उसी के साथ बिल्कुल लाइनिंग में मैंने बताया था वो होता है एपिडाइडाइम्स, जिसके तीन पार्ट थे। एपिडाइडाइम्स के तीन पार्ट कौन-कौन से थे? सबसे ऊपर एंटीरियर पार्ट था कैपुट एपिडाइडाइम्स, और जो बीच में मिडल वाला पार्ट था वो है कॉर्पस एपिडाइडाइम्स, और जो पोस्टीरियर पार्ट होता है उसको बोलते हैं हम कोडा एपिडाइडाइम्स। फिर वहाँ से क्या शुरू होगी? वास डिफरेंस, और वास डिफरेंस ऊपर जाके ये कहाँ से लूप होके आएगी? यूरिनरी जो ब्लेडर होता है उसके ऊपर से लूप फॉर्म करके फिर आएगी ये सेमिनल वेसिकल्स के साथ। जो वास डिफरेंस है और जो सेमिनल वेसिकल्स है उनका डक्ट दोनों मिला के क्या फॉर्म करेंगे? इजैकुलेटरी डक्ट। इजैकुलेटरी डक्ट। और जो ये यूरिनरी ब्लेडर यहाँ पे प्रेजेंट होता है उससे क्या होगा? यूरिन आएगा, और जिसमें सिर्फ यूरिन प्रेजेंट होता है वो यूरिथ्रा का कौन सा पार्ट था? Prostatic urethra.
अब जो प्रोस्टेटिक यूरिथ्रा है और इजैकुलेटरी डक्ट है, दोनों ज्वाइन होके क्या बनाएंगे? Membranous urethra. अब जो बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड्स थी इसके अंदर, उसका सिक्रीशन कहाँ पे, ये इनके डक्ट ओपन होंगे, इनके डक्ट ओपन होंगे मेम्ब्रेनियस यूरिथ्रा के अंदर। जो ये मेम्ब्रेनियस यूरिथ्रा है यहीं पे इसके डक्ट ओपन होंगे। जो प्रोस्टेटिक यूरिथ्रा होता है इसके जस्ट बिहाइंड कौन सा ग्लैंड प्रेजेंट होता है? Prostatic gland. और प्रोस्टेटिक ग्लैंड्स का क्या फंक्शन बताया था? इसके अंदर से सिक्रेशन होता है फ्लूइड का, जो कि स्लाइटली एसिडिक होता है। उसका पीएच कितना था? 6.5। और वो न्यूरिशमेंट प्रोवाइड करता है और स्विम, स्विम करने में हेल्प करता है स्पर्म्स की। कहाँ पे? फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में। अब यहाँ से जो मेम्ब्रेनियस पार्ट था वो कौन सा था? सबसे छोटा पार्ट था यूरिथ्रा का। First one is prostatic urethra होता है, सेकेंड वन is membranous, और उसके बाद कौन सा शुरू हो जाएगा आगे जाके? यहाँ पे जो है ये है penile urethra, third part of urethra. अब पेनिस में मैंने क्या बताया था कि जो पेनिस होता है उसके अंदर थ्री सिलेंड्रिकल मासिस प्रेजेंट होते हैं, जिसमें से दो तो डोर्सल थे। वो डोर्सल कौन कौन से थे? कॉर्पोरा कैवर्नोसम। एंड जो सिलेंड्रिकल मास वेंट्रिकली प्रेजेंट था वो कौन सा है? वो है स्पॉन्जियोसम, कॉर्पस स्पॉन्जियोसम। और जो कॉर्पस स्पॉन्जियोसम है वहीं आगे जाके एक्सटेंड हो रहा था, और एक्सटेंड होकर किसकी फॉर्मेशन कर रहा था? ग्लांस पेनिस की। अब ग्लांस पेनिस के ऊपर से फोर स्किन थी, उसके ऊपर क्या थी? लूज स्किन ऑफ फोल्ड की कवरिंग थी, उसी को हम फोर स्किन या फिर प्रीप्यूस भी बोलते हैं। और जो उसकी ओपनिंग होती है उसे क्या बोलते हैं? यूरिथ्रल ओरिफिस। ठीक है, तो टेस्टीज से स्पर्म्स एपिडाइडाइम्स में जाएंगे, वहाँ से वास डिफरेंस में, ऊपर से लूप होके आएंगे, यूरिनरी ब्लैडर के ऊपर वास डिफरेंस लूप होगी, फिर वो सेमिनल वेसिकल के फ्लूइड के साथ इजैकुलेटरी डक्ट में जाएंगे। उसके बाद प्रोस्टेटिक यूरिथ्रा और इजैकुलेटरी डक्ट दोनों मिला के क्या बनाएंगे? Membranous urethra. और मेम्ब्रेनियस यूरिथ्रा में ही बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड की सिक्रीशन होगी, उनके डक्ट की ओपनिंग होगी, और वहीं से फिर क्या होगा? पेनाइल यूरिथ्रा की स्टार्टिंग होगी और फिर एक्सटर्नल ओपनिंग यूरिथ्रल ओरिफिस के थ्रू वो बाहर निकल जाएंगे। अब हम देखेंगे टेस्टीज के स्ट्रक्चर के बारे में उसको। तो ये है टेस्टीज का लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रक्चर। तो मैंने क्या बताया था, टेस्टीज के अंदर थ्री वॉल लेयर्स होती हैं। सबसे बाहर वाली कौन सी थी? ट्यूनिका वेजिनलिस। जो ये ब्लैक कलर से लाइनिंग दिखा रखी है ये क्या है? ये यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरी की पूरी ट्यूनिका वेजिनलिस है। फिर जो ब्राउन कलर से हमने दिखा रखी है ये कौन सी है? ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। सेकंड, ये दोनों आपस में बिल्कुल पास पास में कनेक्टेड होती हैं। और जो थर्ड वाली होती है वो कनेक्टिव फाइबर की बनी हुई होती है। थर्ड वाली कौन सी थी? ट्यूनिका वेस्कुलोजा। तो कनेक्टिव फाइबर्स की बनी हुई होती है। ये जो डॉटेड लाइन मैंने ब्लैक कलर से दिखा रखी है ये क्या है? ट्यूनिका वेस्कुलोजा। अब टेस्टिस के अंदर मैंने क्या बताया था कि 250 कंपार्टमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। वो किसके कंपार्टमेंट थे? टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। जो ये रेड कलर से दिखा रखी है हमने, ये क्या है? टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। और एक टेस्टिकुलर लोब्यूल्स में एक से तीन तक सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट थे। तो ये जो ग्रीन कलर से कॉइल्ड स्ट्रक्चर दिखा रखे हैं मैंने, हाईली कॉइलिंग में जो प्रेजेंट होते हैं ये हैं सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स। तो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स इनके ओपनिंग कहाँ पे जाके होगी? रेड टेस्टिस। ये जो नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर है इसको हम क्या बोलेंगे? Red testis. अब रेड रेड टेस्टिस से very fine tube like structure जो कि स्पर्म्स को कैरी करने का भी काम करेंगे और ट्रांसपोर्ट करने का भी काम करेंगे, वो प्रेजेंट होती है और उनको हम क्या बोलते हैं? वासा इफ्रेंशिया। वासा इफ्रेंशिया का नंबर कितना होता है? पंद्रह से बीस होती हैं ये। फिर ये बाहर जाके किससे अटैच होंगे? एपिडाइडाइम्स के। तो ये वाला जो एंटीरियर पार्ट है एपिडाइडाइम्स का, ये वाला मिडल पार्ट है और ये वाला पोस्टीरियर पार्ट है। तो एंटीरियर को क्या बोलेंगे हम? कैपुट एपिडाइडाइम्स, मिडल वाले को कॉर्पस एपिडाइडाइम्स एंड जो पोस्टीरियर प्रेजेंट होता है उसको कोडा एपिडाइडाइम्स। और जो पोस्टीरियर पार्ट होता है वहीं से वास डिफरेंस अराइज होती है। वास डिफरेंस जो होती है, जो एपिडाइडाइम्स है उससे स्लाइटली थिकर होती है। तो ये है हमारा टेस्टिस का लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या पढ़ेंगे? मेल और फीमेल के जो सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, hormonal control of male reproductive system and onset of puberty in human male. Human male में प्यूबर्टी किस टाइम आती है और वो कैसे आती है, कौन-कौन से हार्मोन्स का उसके अंदर रोल होता है, ये सब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you students.